असलाम लिगम एवरिवन वेलकम टो मैं चानल फाइजव असीम और आज की वीडियो में स्पेशल एक रिक्वेस्ट के उपर क्रियेट कर रही हूं मेरी एक वीवर ने मुझसे काफी टाइम से पूछ रही थी कामेंट बॉक्स का अंदर तो मैं काफी टाइम से सोच रही थी उ आज की इस वीडियो में मैं उन्हीं के क्रिशन के आंसर जो है वो दूँगी और वो है मून के नाम से एक मेरी वीवर है उन्होंने मुझसे पूछा था कि मैम बास लोग वीडियो में अपनी असल आवास को चेंज करके वीडियो बनाते हैं अगर काइनले इस पर वीडियो आप मैं अपनी अवास को चेंज करना चाहते हो तो उसके काफी सारे वेस आपको मिल जाएंगे आप चाहो तो अपने डेक्स्टॉप के उपर रहते हुए भी अपनी वोईस को चेंज कर सकते हो लाइक आप कोई सॉफ्टर वे इस्ट्रॉल कर सकते हो या अगर आप मोबाइ आप्लिकेशन को यूस करते हुए अपने वोइस को चेंज कर सकते हो तो यहाँ पर मैं आपको कुछ चीज़ें कले पर एक खुर्ट कर लिति हो तो आपको काफी सारी apps मिल जाएंगी आप उनको one by one करके देख लो जो आपकी according जो आपकी need है उसके according जो आपको suitable लगती है mobile application आप वो यूज़ कर लो अगर आपको कुछ भैतर वाँ पर नहीं मिला तो मैं आपको एक software यहाँ पर दो software के बार में बताऊंगी ठीक है एक तो एक जो दूसरा वाला software उसके जरीए तो मैं आपको अभी live करके दिखाऊंगी कैसे आपनी voice को change कर सकती हो तो देखो यहाँ पर पहला software है वह audacity के नाम से ठीक है यह software आपको free मिल जाएगा Google के उपर आपने simple search करना है audacity software free download और यहाँ पर आपको उसकी website मिल जाएगे ठीक है यहाँ से आप इस software को download कर सकती हो और इस software को use करते हो आप अपनी voice में काफी changes ला सकते हो like उसका effect change कर सकते हो उसके pitch up-down करके उसकी frequency में changes लाके आप अपन software install नहीं है में पास अभी इस वक्त नहीं है मैं आपको यहाँ पर live करके दिखाती है ठीक है लेकिन में पास एक software है install camp ratio studio अगर आप एक यूटीबर हो तो आपने इसका नाम सुना होगा आप इस software को use करते हुए भी अपनी voice को change कर सकते हो कैसे मैं अभी आपको करके दिखाती हुए है मैं उसको यहाँ पर import कर लेती हूँ और मैंने double click किया है और वो video मैं पास यहाँ पर आ गई मैंने sample इसको add to the timeline किया है और यह मैं पास timeline के उपर भी आ गई ठीक है अब देखो आप इसका जो यह वाला part है जो white part शो हो रहा है वो है मेरी voice अब मैं चाहती हूँ मैं इ आवाज में convert कर सकती हूँ अभी इस वक्ति already female की voice में है क्योंकि मैं खुद female हूँ लेकिन अगर मैं जा रही हूँ कि मैं इसको और ज्यादा थोड़ा change करूँ female की voice में तो यहाँ पर मैं right click करूँगी और मुझे clip speed का option मिल जाता है clip speed का वैसे तो यहाँ पर purpose थोड़ा change है म लेकिन आपके voice भी उसके साथ चल्दी चल्दी जब play होगी तो उसमें एक female की voice का आपको एक effect नजर आएगा ठीक है आप इसको change करके देख सकते हो लेकिन अगर आप इसको hundred से कम करते हो तो यहाँ पर आपकी voice में effect आएगा तो change आएगा वो थोड़ा male की voice की सूरत में आए कर और एक चीज़ यहाँ पर होगी वो यह कि आपकी जो वीडियो है वो थोड़ा slow play होगी असल में इसका purpose club speed का यह है कि आपकी वीडियो को जल्दी play करना है या देर से play करना लेकिन यह आप आपके voice में भी change आता है तो इस feature को use करते हुए भी आप अपने voice को change कर सकते हो औ आप आपको different applications मल जाएंगे उनमें से जो आपको suitable लगती है one by one करके check करो और इस तरह से आप अपका question clear हो गया होगा अभी पर कोई आपको confusion है अभी पर कोई आपको difficulty वह आप comment box में पूछना मैं आपको आपको क्ला कर दूँगी I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरू करना comment box में लिगकर जरूर बताना वीडियो कैसे लगी मिलता है next video में अप आपको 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 आपक